Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. This is Saloni Pandey. So chapter number 7 that is mass media and communication हम डिस्कस कर रहे थे और आज के हमारे इस लेक्चर में हम बात करेंगे about television and globalisation. So हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में ये चैप्टर को स्टार्ट किया और इससे रिलेटेड ढेर सारे टॉपिक्स को हम डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने लास्टली डिस्कस किया Globalisation एंड Mass Media के बारे में कि जब से Globalisation होना स्टार्ट होता है, स्पेशली हम यहाँ पर बात करते हैं इंडिया की कि इंडिया में 1991 से Globalisation की पॉलिसीज को हमने अडॉप्ट किया, तब से ये Mass Media में किस तरह के चेंजेस आए, क्योंकि एक थीम हमने डिस्कस करी थी mass media in independent India, जब हमने बात करी थी कि आफ्टर 1947 किस तरह से हमारे यहाँ Mass Media की ग्रोथ हुई है, तो जिसमें हमने print media, television and radio की बात करी। अब हम बात करें कि Globalisation के बाद, सो हमने हमारे लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया print media and globalisation के बारे में कि जो ये आपके न्यूज़पेपर्स होते हैं, आपकी मैगजीन्स होती हैं, ये सभी कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी एवरीडे लाइफ में एंड what changes उसमें जो है, मतलब कौन कौन से चेंजेस आए हैं आफ्टर Globalisation, ये सारा कुछ हमने डिटेल में डिस्कस किया, जिसमें हमने ये एक चीज देखी कि ऐसा माना जाता था कि जब से मोबाइल फ़ोन्स आ जाएंगे, जब से television सेट्स आने लगेंगे, तो जो Print Media है शायद उसकी इंपॉर्टेंस कम हो जाएगी, बट ऐसा हुआ नहीं। और इसके अलावा मतलब ये देखा गया कि धीरे-धीरे ये Print Media की जो ग्रोथ है ये बढ़ती ही चली गई और इसका फिनोमिनल एक्सपेंशन हमको इंडिया के अंदर देखने को मिलता है। अब हम बात करें television की या टीवी सेट्स की, सो किस तरह से television हमारी लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और साथ ही साथ में मतलब हमारी एवरीडे लाइफ में, और साथ ही साथ में जब Globalisation इंडिया के अंदर होता है तो television के जो पूरा एक स्फीयर है उसमें क्या फिनोमिनल एक्सपेंशन होता है, क्या सारे चेंजेस आते हैं, किस तरह से उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है, ये सारा कुछ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसे जब हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में television के बारे में पढ़ा तो हमने देखा कि television हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट जो है रोल प्ले करता है हमारी एवरीडे लाइफ में, और उसमें कितने सारे जो है चैनल्स को टेलीकास्ट किया जाता था। जैसे हम दूरदर्शन की बात करते थे कि इंडिया में स्टार्टिंग से जो एक स्टेट कंट्रोल्ड चैनल हुआ करता था वो दूरदर्शन होता था, और दूरदर्शन पे ही बहुत सारे जो है आपको प्रोग्राम्स वगैरह दिखाए जाते थे, कैसे उसमें एडवर्टीजमेंट्स दिखाए जाते थे। तो हमने इसमें जो है कुछ डिस्कस किया था, जैसे कि वो एक हम लोग करके जो है टीवी सीरियल आता था। फिर इसके बाद हमने देखा था कि जो आपकी 2 मिनट मैगी नूडल्स है उसका एडवर्टीजमेंट ये television के थ्रू होना स्टार्ट होता है, और फिर धीरे धीरे करके कैसे उस प्रोडक्ट की जो मार्केटेबिलिटी है वो बढ़ जाती है और कैसे ये कंज्यूमर्स को अफेक्ट करता है, कैसे ये जो आपके television पे प्रोग्राम्स दिखाए जाते हैं, डेली एपिसोड्स दिखाए जाते हैं, फिल्म्स दिखाई जाती हैं, वो हमारी सोसाइटी में मेजर चेंजेस लेके आता है और साथ ही साथ में हम सभी की लाइफ में भी जो है मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, लाइफ को भी इन्फ्लुएंस करता है।
ये सारा कुछ हम television से रिलेटेड हमारे प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। अब बात करें Globalisation की, जो कि इंडिया के अंदर स्टार्ट होता है 1991 से, जब इंडिया एलपीजी की पॉलिसी को अडॉप्ट करती है, that is liberalisation, globalisation and privatisation हमारे यहाँ चेंज होता है इकोनॉमिक पॉलिसी में। ओके, अब देखो 1991 में there was one state controlled TV channel Doordarshan in India. 1991 में सिर्फ एक ही स्टेट कंट्रोल्ड टीवी चैनल था और वो था दूरदर्शन इंडिया के अंदर। मतलब स्टेट कंट्रोल का मतलब क्या है कि जिसको गवर्नमेंट जो है वो कंट्रोल किया करती थी। कंट्रोल इन द सेंस कि उस पर कौन कौन से एपिसोड्स दिखाए जाएंगे, किस तरह के प्रोग्राम्स उस पर टेलीकास्ट होंगे, उन प्रोग्राम्स में क्या सारी चीजें दिखाई जा रही है, इन सारी चीजों के ऊपर कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की एक आई होती थी। Okay, by 1998 there were almost 70 channels. और आप देखो कि अगर हम सिर्फ 8 इयर्स या 7 इयर्स का डिफरेंस लें तो 1998 में आफ्टर Globalisation हमारे पास में 70 चैनल्स हुआ करते थे। मतलब एक दूरदर्शन से हमने स्टार्ट किया और 7 इयर्स के बाद में अगर हम देखें तो हमारे यहाँ 70 चैनल्स हैं। बहुत सारे प्राइवेट रन सैटेलाइट चैनल्स भी हुआ करते थे जो 1990s से बढ़ते ही चले जा रहे हैं। अभी आपके प्राइवेट रन सैटेलाइट चैनल्स का मतलब यहाँ पर क्या है, आपने देखा होगा आप सभी के घर में, मतलब प्रेजेंट से भी उसको रिलेट करते चलो तो और ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा, आप सभी के घर में टीवी सेट्स हैं। अब किसी के घर में जो है डिश, वो जो डिश कनेक्शन होता है, डिस्क कनेक्शन जो होता है वो होता है। किसी के घर में आप देखते होंगे कि वो जो सेट्स वगैरह आते हैं, जैसे कि आपका टाटा स्काई हो गया, एयरटेल हो गया, आपके डिश टीवी हो गया, तो ऐसे करके आजकल जो है वो सेट टॉप बॉक्स आने लगे हैं जिसमें आपका जो है सैटेलाइट के थ्रू कनेक्शन मिलता है। सैटेलाइट के थ्रू कनेक्शन कैसे मिलता है, जैसे इसमें सैटेलाइट रन चैनल्स आ रहा है, आपने देखा होगा। जैसे फॉर एक, एक एग्जांपल ले हम कि जैसे सपोज टाटा स्काई है, अब आपने टाटा स्काई का कनेक्शन लिया है तो वो आपको एक सेट टॉप बॉक्स लाके देंगे जो आपकी टीवी से कनेक्ट कर दिया जाएगा, और उस सेटअप बॉक्स को जो सारी रेज हैं वो कहां से मिलने वाली हैं, सैटेलाइट कनेक्शन के थ्रू। तो आपने देखा होगा कि आपके टेरेस वगैरह पर जो है वो एक वो पूरा ऐसे ये छतरी टाइप का जो होता है ना, देखो यहाँ पर इस टाइप से कुछ कनेक्शन आपको दे देंगे, मतलब छतरी बोलते हैं, बाकी और क्या बोलते हैं मुझे इतना याद नहीं है। तो इस तरह से कनेक्शन जो है आपके टेरेस वगैरह पर लगा दिया जाता है। तो इसको क्या होता है, सैटेलाइट के थ्रू सारी रेज वगैरह जो है मिल रही होती हैं, और उन रेज के मतलब वो सारी रेज के थ्रू जो है यहाँ पर मतलब ये जो पूरा एक नेटवर्क क्रिएट किया जाता है जिसके थ्रू चैनल्स चलते हैं, जिसके थ्रू आप एपिसोड्स देख पाते हो, जिसके थ्रू कोई ग्लिच नहीं आता टेक्नोलॉजी में। तो प्राइवेट कंपनी जनरली इस तरह से सैटेलाइट चैनल्स को चलाती हैं। और मिड नाइनटीन नाइनटीज से, मतलब उस एक टाइम पीरियड से हम बात करें तो प्राइवेट चैनल जो है वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं। और ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी कि अराउंड थाउजेंड प्लस चैनल्स जो हैं आज के टाइम में हमारे यहाँ पर चलते हैं टीवी के ऊपर, television के ऊपर।
और जिसमें आपने देखा है बहुत सारे लैंग्वेज चैनल्स भी आते हैं। लैंग्वेज की भी हमने बात करी थी कि कितने सारे, जैसे हमने Print Media के अंदर लैंग्वेज को डिस्कस किया था, तो सेम वे में हमारे यहाँ पर इतनी ज़्यादा जो है लैंग्वेज की डाइवर्सिटी, इतनी सारी लैंग्वेजेस हमारे यहाँ पर बोली जाती हैं, तो सभी जो भी लैंग्वेजेस हैं उसमें सभी को एंटरटेनमेंट मिले, उसमें सभी को न्यूज़पेपर्स भी मिले, साथ ही साथ में television पे सारे प्रोग्राम्स भी चले, तो सब इजीली एंटरटेनमेंट को भी एंजॉय कर सकें और दूसरी तरफ उनके पास में सारी इंफॉर्मेशन भी आती रहे उनकी लैंग्वेज में, ताकि उनको हर एक चीज़ समझ में भी आए। इसके अलावा बहुत सारे इंग्लिश चैनल्स भी चलते हैं। और साथ ही साथ में हमने ये एक चीज़ भी देखी है, जब हमने Globalisation पढ़ रहे थे तो हमने ये चीज़ देखी कि उसमें कैसे बताया गया था कि जब से आपका Globalisation, लिबरलाइजेशन वगैरह स्टार्ट हुआ है, तो ये जो mass media & communication है ये पूरे वर्ल्ड में मतलब एक दूसरे के साथ में इंटरलिंक, इंटरकनेक्ट हो चुका है। तो आज के टाइम में फॉरेन कंट्रीज में जो भी चैनल्स चलते हैं, जो भी डेली एपिसोड्स आते हैं, जो भी वेब सीरीज होती हैं, जो भी मैगजीन्स होती हैं, जिस भी तरह से फिल्म्स आती हैं, वो सब आप कहीं भी किसी भी कॉर्नर ऑफ द कंट्री में बैठे हो आप उसको एंजॉय कर सकते हो। मतलब आप इंडिया में हो, आप हॉलीवुड मूवीज देख सकते हो, आप कोरियन मूवीज देख सकते हो, आप उनके सॉन्ग सुन सकते हो, उनका म्यूजिक सुन सकते हो। ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया जस्ट बिकॉज ऑफ Globalisation. तो इस तरह से आज के टाइम में बहुत सारे टीवी चैनल जो है वो चलते हैं। और ये सारे चेंजेस कब हुए? आफ्टर Globalisation, क्योंकि Globalisation की वजह से कंट्रीज एक तो लिंक हुई, दूसरी तरफ लिबरलाइजेशन था, आप इजीली ट्रेड कर सकते हो। तो इन सारी चीजों में भी ट्रेड होता था mass media में, कम्युनिकेशन में, जहां जैसे हमने सीडीज की बात करी थी कि कैसे जो है म्यूजिक सीडी वगैरह जो आती हैं वो आप पूरे कंट्रीज, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज कर सकते हो। वही जो मैं आपको बता रही हूँ कि आप इंडिया में हो, आप हॉलीवुड मूवीज को भी इंजॉय कर सकते हो, कोरियन मूवीज को भी इंजॉय कर सकते हो, उनके एपिसोड्स भी देख सकते हो। ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाई। और साथ ही साथ में ये जैसे मैं आपको मूवीज बताऊं कि हॉलीवुड मूवी है, उसमें इंग्लिश लैंग्वेज जो है यूज की गई होगी, लेकिन आप उसको हिंदी डब्ड जो है इंडिया के अंदर देख सकते हो। तो ये सब पॉसिबल हो पाया just because of Globalisation and liberalisation. तो इस वजह से जो हमारा television का एक्सपेंशन है वो और ज्यादा बढ़ता चला गया। Then, while Doordarshan broadcast over 35 channels, there were about 900 private television networks broadcasting in 2020. अब अगर हम बात करें ईयर 2020 की, तो इस एक टाइम पीरियड तक आते आते, मतलब आप दूरदर्शन का एक पूरा जर्नी देखिए कि 1991 से लेके 2000 तक, अराउंड हम टू डिकेड्स की बात करें तो दूरदर्शन जो कि सिर्फ एक ही मात्र मतलब जो है स्टेट कंट्रोल चैनल होता था और उसी पर एपिसोड्स आते थे, आज दूरदर्शन के अपने 35 चैनल्स हैं। <clears throat> और इसी के साथ साथ में 900 के करीब प्राइवेट television जो है नेटवर्क ब्रॉडकास्टिंग चलती है, मतलब प्राइवेट television चैनल्स भी चलते हैं। The staggering growth of private satellite television has been one of the defining developments of contemporary India. अब ये जिस तरह से प्राइवेट सैटेलाइट television चैनल जो हैं बढ़ते हुए चले जा रहे हैं, तो ये एक चीज क्या दिखाते हैं कि किस तरह से कंटेम्प्ररी इंडिया में ग्रोथ हो रही है television की। इसके बाद में In 2002, 134 million individuals watched satellite TV on an average every week. और 2002 में जो हमको डेटा मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 134 मिलियन इंडिविजुअल्स जो हैं वो हर हफ्ते ये सैटेलाइट टीवी जो होती है इसके थ्रू television को देखा करते थे। सैटेलाइट टीवी का मतलब आपका ये डीटीएच होता है, that is direct to home connection, जहां पर जो मैं आपको वो छतरी वाली बात बता रही थी ना कि कैसे जो है उसके थ्रू पूरा कनेक्शन मिल जाता है। So that is your DTH, जिसे डायरेक्ट टू होम बोलते हैं, जहां पर वो पूरा एक सैटेलाइट का सर्वर बनाया जाता है जिसके थ्रू ये सारा सिस्टम चलता है। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था कि आप मोबाइल फोन पर जब बात करते हो, जैसे सपोज आप दिल्ली में हो और आप किसी से केरल में बात कर रहे हो फोन पर, तो ऐसा तो है नहीं कि फोन के अंदर से आवाज तब तक पहुंच जाती है और फोन टू फोन कनेक्शन ऐसा नहीं होता। वो पूरा एक नेटवर्क उसका क्रिएट किया जाता है जिसे हम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं, जहां ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट मेंटेन करती है और साथ ही साथ में प्राइवेट कंपनीज भी करती हैं। तो जैसे ये television में जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनने अपना एक पूरा सैटेलाइट ब्रॉडकास्टिंग का सिस्टम बनाया हुआ है, जहां पर वो आपको डायरेक्ट टू होम कनेक्शन देंगे और उसके बाद में आप अपने television पर इजीली सारे चैनल्स को एंजॉय कर सकते हो। तो अगर 2002 के डेटा के अकॉर्डिंग हम बात करें तो 134 मिलियन इंडिविजुअल जो है वो हर हफ्ते, मतलब एक एवरेज बात करें तो वो टीवी को देखा करते थे और वो देखा करते थे इस सैटेलाइट जो कनेक्शन होता है उसके थ्रू। मतलब प्राइवेट जो आपके स्टेट कंट्रोल चैनल है वो तो चलते ही थे, बट धीरे धीरे करके ये प्राइवेट television आपको इतना ज्यादा वेराइटी ऑफ सर्विसेज प्रोवाइड करते थे कि आप ज्यादातर उनकी तरफ स्विच करते थे। Okay, and this number went up to 190 million in 2005 और 2005 में यही नंबर 190 मिलियन हो चुका है, मतलब 134 मिलियन से 190 million. And the number of homes with access to satellite TV has jumped from 40 million to 61 million in 2005। और अगर हम 2002 में देखें तो ये कितने ज्यादा सैटेलाइट कनेक्शंस होते थे टीवी के, तो वो सिर्फ 40 मिलियन थे, जो 61 मिलियन हो जाते हैं 2005 में। And the satellite subscription has now penetrated 56% of all TV homes. और एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो जितने भी घरों में टीवी है एट प्रेजेंट आज के टाइम में, उसमें से 56% टीवीज में जो कनेक्शन है वो आपका ये सैटेलाइट सब्सक्रिप्शन के थ्रू है, that is your DTH connection. Okay, The Gulf War of 1991 which popularized CNN, एक चैनल आपने सुना होगा CNN जो आता है, ये चैनल पॉपुलराइज होता है 1991 में, क्योंकि इस चैनल पे सबसे ज्यादा जो गल्फ वॉर हुआ था 1991 में उसको टेलीकास्ट किया गया था, तो इतना ज्यादा चैनल पर दिखाया गया था कि धीरे-धीरे करके इस चैनल की पॉपुलैरिटी बढ़ जाती है। And the launching of Star TV in the same year by the Whampoa Hutchison, Hutchison group of Hong Kong signal the arrival of private satellite channels in India. और देखो इसी के साथ में क्या हुआ कि गल्फ वॉर जो हुआ होता है 1991 में, उससे सीएनएन चैनल जो है वो बहुत ज्यादा पॉपुलराइज होता है। और इसी एक टाइम पीरियड में इंडिया के अंदर जो आपके प्राइवेट सैटेलाइट चैनल्स होते हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जाता है। मतलब अभी तक जैसे मैंने आपको बताया कि 1991 तक दूरदर्शन वगैरह जो है हमारे यहाँ पर चलते थे, प्राइवेट television इतने ज्यादा नहीं थे, तो उनकी जो लॉन्चिंग एक तरीके से इंट्रोडक्शन जो है वो इसी सेम ईयर में होता है 1991 में, जब जो आपके वम्पोआ हचिसन ग्रुप है हांगकांग का, ये स्टार टीवी को इंडिया के अंदर लॉन्च करता है। आपने देखा ना स्टार टीवी चैनल आता है, स्टार के बहुत सारे चैनल्स हैं, तो वो जो है कब से पॉपुलराइज होता है, 1991 से। अब मान लो आपको ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि स्टार टीवी किसने लॉन्च किया था, कौन से ईयर में लॉन्च किया था, तो आपको पता होना चाहिए कि 1991 में किया था और किसने किया था, तो ये आपका जो वम्पोआ हचिसन ग्रुप है हांगकांग का, उसने किया था। तो ये जो छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं इसको नोट कर लिया करो, इसको हाईलाइट कर लिया करो, ठीक है। Then in 1992 Zee TV, a Hindi based satellite entertainment channel, also began beaming programs to cable television viewers in India. इसके बाद में 1992 में एक जी टीवी करके चैनल आता है। आपने देखा होगा आपके घर में दादी मम्मी लोग जो है इस पे ढेर सारे डेली एपिसोड्स वगैरह देखती होंगी, मतलब मेरे घर में तो देखते हैं। तो ये जो जी टीवी चैनल है ये 1992 से स्टार्ट होता है और ये Hindi based satellite entertainment channel है, मतलब इसके ऊपर जो है आपको हिंदी में प्रोग्राम्स वगैरह दिखाए जाते हैं। तो इसकी वजह से ये जो केबल television के व्यूअर्स हैं इंडिया के अंदर, जो केबल कनेक्शन के थ्रू जो है टीवी वगैरह देखते हैं, वो उनके व्यूअर्स के जो नंबर्स हैं वो और ज़्यादा तेजी से बढ़ जाते हैं, क्योंकि हिंदी में अब आपको प्रोग्राम्स मिल रहे हैं तो आपको और ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि आपकी अपनी लैंग्वेज में मिल जाते हैं। By 2000, 40 private cable and satellite, satellite channels were availing, including several that focused exclusively on regional language broadcasting like Sun TV, Eenadu TV, Udaya TV, Raj TV and Asianet. 2000 तक ऐसे 40 प्राइवेट केबल और सैटेलाइट चैनल्स वगैरह होते थे जो आपको आपकी पर्टिकुलर लैंग्वेज में एपिसोड्स या चैनल्स जो होते थे वो बने हुए होते थे। मतलब जैसे कि सन टीवी हो गया, एनाडू टीवी हो गया, उदया, राज और ये जो सारे टीवी, ये जो सारे चैनल्स होते थे, ये क्या करते थे, आपको अपनी रीजनल लैंग्वेज के अंदर प्रोग्राम्स को ब्रॉडकास्ट करके देते थे, जिस भी लैंग्वेज में आप बोलते हो। जैसे आपने देखा है कि एनाडू जो है वो एक तमिल न्यूज़पेपर हुआ करता था, जो तमिल रीजन में इसकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा थी। तो हमने देखा कि तमिल, कन्नड़ ये वाले जो न्यूज़पेपर्स थे ये बहुत ज्यादा लोग पढ़ा करते थे। तो इनने क्या देखा कि जब इसके इतने ज्यादा Print Media में इसका इतना ज्यादा सक्सेस है, तो जब हम इसको television पर ब्रॉडकास्ट करेंगे तो वो जो मतलब कंपनी जो एनाडू जो ये Print Media मतलब जो न्यूज़पेपर वगैरह बनाती थी, उसने फिर उसको television में भी लेके आई, उसी नेम से लेकर आई, बट वो क्या हो गया, वो आपका television पर आ गया और वो अपनी पर्टिकुलर लैंग्वेज में मतलब आपको चैनल्स वगैरह ऑफर करते थे। तो 2000 के करीब से जो ये आपके रीजनल लैंग्वेज ब्रॉडकास्टिंग है television पर वो स्टार्ट होती है। Meanwhile, Zee TV has also launched several regional networks broadcasting in Marathi, Bengali and other languages. इसी के साथ में Zee TV भी अपने जो है मतलब रीजनल लैंग्वेजेस में चैनल्स लेकर आती है, जो मराठी, बंगाली और बाकी दूसरी लैंग्वेजेस में ब्रॉडकास्ट हुआ करते थे। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि जैसे CNN चैनल हो गया आपका CNN, फिर इसके बाद में आपका Zee TV हो गया, आपका स्टार टीवी हो गया, इन सब की लॉन्चिंग इंडिया के अंदर हो जाती है। और इसी के साथ साथ में बहुत सारे रीजनल चैनल्स जो है या रीजनल लैंग्वेज बेस्ड जो चैनल्स हैं वो भी स्टार्ट हो जाते हैं।
While Doordarshan was expanding rapidly in the 1980s, the cable television industry was mushrooming in major Indian cities. Doordarshan 1980s में बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो रहा था और वहीं दूसरी तरफ ये जो आपकी केबल television इंडस्ट्री है ये इंडिया के अंदर बहुत तेजी से एक्सपेंड हो रही थी। The VCR greatly multiplied entertainment options for Indian audiences, providing alternatives to Doordarshan signal channel programming, video viewing at home and in community-based parlors increasing increased rapidly. तो आपने देखा होगा कि वीसीआर वगैरह भी पहले के टाइम में आया करते थे। अब ये जो वीसीआर होते थे ये जनरली क्या करते थे, ये भी आपको बहुत सारे एंटरटेनमेंट ऑप्शंस वगैरह दिया करते थे। तो पहले जो सिर्फ दूरदर्शन आता था उसके ढेर सारे ऑल्टरनेटिव्स आने लग जाते हैं, मतलब चैनल्स तो आते ही हैं, साथ ही साथ में वीसीआर वगैरह आने लग जाती है। तो वही है कि जैसे हमने पढ़ा ना कि Globalisation में कंपटीशन भी बहुत तेजी से होता है, तो यहाँ भी वो कंपटीशन बढ़ रहा है। अब television इंडस्ट्री में डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स आ रहे हैं, कौन सा चैनल जो है बहुत ज्यादा पॉपुलर हो, मतलब आप भी हो, आपके घर में भी टीवी चलती होगी तो सबसे ज्यादा पॉपुलर चैनल कौन सा आपके यहाँ पर चलता है, मतलब सबसे ज्यादा आप कौन से चैनल को देखते हो, आपके घर में सबसे ज्यादा कौन सा चैनल देखा जाता है, वो चीज मेरे को बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ। तो हम देखते हैं कि अभी के टाइम में सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी जो है वो किस एक चैनल की है, मतलब सबसे ज्यादा आपके घर में कौन से चैनल को स्टार्टिंग जैसी टीवी ऑन करी तो ये वाला चैनल जो है लगाया और उसको ज्यादा देखा जाता है। तो ये क्या हो रहा है, कंपटीशन बढ़ता हुआ चला जा रहा है। Globalisation का टाइम चल रहा है कि जिसका चैनल सबसे ज्यादा चलेगा उसको सबसे ज्यादा प्रॉफिट मिलने वाला है, उसके व्यूअर सबसे ज्यादा होंगे तो उसको प्रॉफिट भी ज्यादा मिलेगा। तो इस तरह से ये कंपटीशन चल रहा है। और फिर दूरदर्शन के भी बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स आ जाते हैं और इसके थ्रू आप घर में बैठे बैठे मतलब वीडियो ऑडियो ये सारी चीजें देख सकते हो इजीली, आपको प्रोग्राम्स मिलते रहेंगे। तो इसकी वजह से ये जो सारे मतलब आपका एंटरटेनमेंट का पूरा इंडस्ट्री है, ये जो पूरी इंडस्ट्री है ये बहुत तेजी से बढ़ना स्टार्ट कर देती है, इंक्रीज होने लग जाती है। And the video fare consisted mostly of film based entertainment both domestic and important imported. और ये जो वीडियो फेयर है, मतलब जहां पर आपको वीडियोस वगैरह भी दिखाए जाते हैं, फिल्म्स वगैरह दिखाई जाती हैं, ये जो पूरा एंटरटेनमेंट है, तो ये डोमेस्टिक भी था और इंपोर्टेड भी था। मतलब इसके अंदर आपको इंडिया के प्रोग्राम चैनल्स तो दिखाई जाते थे, साथ ही साथ में जो पूरे वर्ल्ड में जो भी सारी फिल्म्स चल रही हैं, बहुत ज्यादा पॉपुलर है, वो सारे भी आपको दिखाए जाते थे, उनको डब कर दिया जाता था आपकी अपनी लैंग्वेजेस में। By 1984, entrepreneurs in cities such as Mumbai and Ahmedabad had begun wiring apartment buildings to transmit several films a day. 1984 के टाइम पे क्या सारी चीजें हो रही थी, जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि कंपटीशन चल रहा है, कंपटीशन है, जो सबसे ज्यादा आपको सारे चैनल सारी चीजें दे पाएगा आप उसी को देखोगे। जैसे आज के टाइम में मान लो कोई television पे ऐसा चैनल है जहां पर आपको बहुत अच्छी अच्छी फिल्म भी दिखाई जाती हैं, बहुत अच्छे अच्छे डेली एपिसोड्स भी उसके ऊपर आते हैं, और हो सकता है, हो सकता है कि उसमें आपको कभी वीकेंड्स वगैरह पे बहुत अच्छे अच्छे जो है सॉन्ग्स भी सुनाए जाते हैं, तो बहुत अच्छे से वो प्रोग्राम मतलब जो चैनल है वो पूरे वीक आपको चलता रहता है। तो आप क्या करोगे, आप उसी पे सारी चीजें देखोगे। और मान लो कोई ऐसा चैनल है जिसके ऊपर सिर्फ एक ही फिल्म जो है वो टेलीकास्ट होती रहती है, जैसे पता होगा आपको मैं किसकी बात कर रही हूँ कि वो जो सोनी मैक्स पर सूर्यवंशम हमेशा आती रहती थी, तो क्या होता था लोग हमेशा सो, <clears throat> मतलब सोनी मैक्स लगाया सूर्यवंशम आ रही है तो वो चेंज कर देते थे।
तो आपको अगर सिर्फ एक चैनल पे सारी चीज दिखाई जाएगी तो आप उसको पसंद नहीं करोगे। अगर आपको बहुत सारी वैरायटी मिल रही है तो आप उन चीजों पर ज्यादा स्विच करोगे। जैसे मान लो कोई ऐसा चैनल हो जो सिर्फ म्यूजिक बेस्ड है तो उस पर आपको सिर्फ सॉन्ग्स ही सुनाए जाते हैं और बहुत लेटेस्ट सुनाए जाते हैं। अब मान लो कोई पुरानी सलमान खान की मूवी का ही बस एक ही सॉन्ग चला रहे हैं या एक दो और ले आए बीच में, तो नहीं सुनोगे ना उसको। तो इस तरह से आपको जहां पर ज्यादा अच्छी चीजें ऑफर की जाएंगी आप उस चैनल को ज्यादा देखोगे। तो यहाँ पर भी वही कॉम्पिटिशन चल रहा था कंपनीज के बीच में कि कैसे हम ज्यादा अच्छी से अच्छी फैसिलिटीज जो है वो लोगों तक पहुंचाए, कैसे उनको ज्यादा से ज्यादा जो है वेराइटी ऑफ चैनल्स प्रोग्राम्स वगैरह दें तो वो हमारे चैनल को ज्यादा देखेंगे। तो 1984 के टाइम पे ये हो रहा था कि ज्यादातर जो एंटरप्रेन्योर्स थे मुंबई और अहमदाबाद वगैरह में, वो क्या करते थे, अपार्टमेंट्स जो भी होते थे वहां पर बिल्डिंग्स वगैरह होती थी उसमें पूरा वायरिंग सिस्टम कर दिया करते थे। वायरिंग इन द सेंस ये समझ लो कि पूरी नेटवर्किंग किया करते थे, जिसके थ्रू वो आपको डेली बेसिस पर जो है अलग अलग फिल्म्स दिखा पाए। क्योंकि अब आपको जैसे मान लो एक मूवी खत्म हुई, फिर कोई और इंटरेस्टिंग मूवी आने वाली, तो मैं तो देखूंगा ये वाली भी, तो फिर उसी पर लगे हुए ना उसी चैनल को देख रहे हो। तो वो कंपनीज के बीच में भी एक होड़ थी कि हम कैसे उन्हें ज्यादा से ज्यादा जो है मतलब मूवीज वगैरह दिखा सकें। और सिर्फ इंडियन मूवीज ही नहीं, जो आपके दूसरी कंट्रीज की थी वो भी वहां पर टेलीकास्ट की जाती थी। And the number of cable operators exploded from 100 in 1984 to 1200 in 1988 to 15,000 in 1992 and to about 60,000 in 1999. और इस तरह से जो आपके केबल ऑपरेटर्स हैं वो 1984 में सिर्फ 100 हुआ करते थे, जो कि 1999 तक आते आते 60,000 हो जाते हैं। तो इस तरह से जो television का एक्सपेंशन है वो बढ़ता हुआ चला जाता है। And the coming in of transnational television companies like Star TV, MTV, Channel V, Sony and others worried some people on the likely impact of Indian youth and on the Indian cultural identity. अब इसके साथ में क्या होता है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि दूसरी कंट्रीज के भी जो मूवीज वगैरह जो प्रोग्राम्स होते थे वो भी टेलीकास्ट किए जाते थे। अब इसके बाद में क्या हुआ, जो दूसरी कंट्रीज, क्योंकि Globalisation चल रहा है, सभी कंट्रीज एक दूसरे के साथ में लिंक है, इजीली ट्रेड भी कर सकते हैं, तो वो क्या करती थी कि जो दूसरे आपके ट्रांसनेशनल television कंपनीज होती थी, मतलब कि वो कंपनीज जो आपकी दूसरी कंट्रीज में चल, मतलब वो चैनल्स जो आपके दूसरी कंट्रीज में ऑर्गेनाइज होते हैं, रन होते हैं, इंडिया के अंदर नहीं होते, वो इंडिया के अंदर आ जाते हैं। जैसे कि आपका सोनी चैनल हो गया, आपका चैनल वी हो गया, एमटीवी हो गया, स्टार टीवी हो गया, ये सभी इंडिया मेड कंपनीज नहीं है, इंडिया इंडिया मेड चैनल्स नहीं है, बल्कि ये ट्रांसनेशनल कंपनीज के चैनल्स हैं। तो ये क्या करते हैं, ये भी इंडिया के अंदर आने लग जाते हैं, मतलब इंडिया में भी इनका जो है लॉन्चिंग होने लग जाती है, ये भी टीवी पर टेलीकास्ट होने लग जाते हैं। तो इसके साथ साथ में एक डर भी होता है इंडियंस के अंदर। डर ये होता है कि अगर हमारे यहाँ पर दूसरी कंट्रीज के प्रोग्राम्स दिखाए जाएंगे तो जनरली प्रोग्राम्स में क्या होता है, उनका कल्चर दिखाया जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो इंडिया का कोई चैनल है, अब वो यहाँ पर जो भी सारे एपिसोड्स, जो भी मूवीज वगैरह भी बनेंगी, तो वो सभी इंडिया के कल्चर को यूज करके, इंडियन सोसाइटी को यूज करके फिर बनाया जाएगा। जैसे हमारे यहाँ पर कोई मूवी बनती है तो उसमें क्या दिखाया जाता है, इंडिया का ही सारा कल्चर दिखाया जाता है ना, इंडियन सोसाइटी को दिखाया जाता है, और फिर उसके बाद में कोई एक स्टोरी प्लॉट की जाती है जिसके ऊपर वो पूरी मूवी बनती है। अब सेम वे अगर ऐसा तो है नहीं कि आप इंडिया के अंदर मूवी बना रहे हो लेकिन आप सारा कुछ स्टोरी और सारी चीजें जो है वो कनाडा की ले लो, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो क्या होता है कि जैसे जब दूसरी कंट्रीज के चैनल्स इंडिया के अंदर आएंगे तो उनका कल्चर यहाँ पर दिखाया जाएगा, उनकी सारी चीजें इंडिया के अंदर टेलीकास्ट की जाएंगी। तो कहीं ऐसा ना हो कि इसके बीच में इंडिया का जो कल्चर है, इंडिया की जो अपनी आइडेंटिटी है या जो इंडियन यूथ है वो दूसरी कंट्रीज के कल्चर से बहुत ज्यादा अफेक्ट हो जाए और उससे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होने लग जाए। तो ये एक डर भी जो है हमारे यहाँ पर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि इंडिया की कल्चरल आइडेंटिटी कहीं दब जाए। And but most of the transnational television channels have through research realized that the use of the familiar is more effective in procuring diverse groups that constitute Indian audience. लेकिन बहुत सारे ऐसे ट्रांसनेशनल television चैनल्स होते हैं जो ये रियलाइज करते हैं रिसर्च करने के बाद में कि अगर हम ज़्यादातर इंडियन ऑडियंस से फैमिलियर रहेंगे, अगर हम ज़्यादा उनकी सारी चीज़ों को टेलीकास्ट करेंगे, उनके सारे कल्चर को दिखाएंगे या जिस तरह के उनके प्रेफरेंसेज हैं अगर हम उसको चैनल्स के अंदर दिखाना स्टार्ट करेंगे एपिसोड्स के अंदर, तो हम इंडिया के अंदर ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं। क्योंकि आज आप अगर कोई भी टीवी चैनल मतलब मतलब आप कोई भी टीवी चैनल को लगाओ और उसके बाद में वहां पर आपको सारा कुछ फॉरेनर्स का या फॉरेन कंट्रीज की सारी चीज़ें दिखाएंगे तो आप थोड़ी देर देखोगे लेकिन बाद में आप बोर हो जाओगे या शायद देखोगे ही नहीं, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा क्या मेरे को कुछ समझ ही नहीं आ रहा है तो मैं नहीं देखूंगा। बहुत कम लोग होते हैं जो फॉरेन कंट्रीज के जो भी एपिसोड्स या मूवीज वगैरह होती हैं उनको लाइक करते हैं, धीरे धीरे करके जरूर इनके नंबर बढ़ गए, बट ये सारी चीज़ें होती हैं। तो फिर कंट्रीज ने क्या देखा, जो सॉरी ट्रांसनेशनल कंपनीज होती थी उनने क्या देखा कि हमको कुछ ऐसा करना है कि हम इंडियन ऑडियंस के साथ में फैमिलियर हुए। तो आपको याद होगा हमने ग्लोकलाइजेशन के बारे में पढ़ा हुआ है, जब हमने चैप्टर सिक्स के अंदर Globalisation पढ़ा था तब उसी में हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, that is glocalization. अब ये ग्लोकलाइजेशन का मतलब क्या होता है, that means global plus local culture, जहां पर जो पूरा एक ग्लोबल सिनेरियो हो रहा है उसके साथ में जब आप किसी कंट्री के अंदर अपने किसी कंपनी को, अपने किसी प्रोडक्ट को या किसी भी चीज को लेकर आते हो तो आप उसके लोकल कल्चर के साथ में मिक्स हो जाते हो। जैसे इसका एक हमने एग्जाम्पल देखा था कि जो आपका मैकडोनल्ड है, जब वो इंडिया के अंदर आता है तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने वेजिटेरियन और चिकन प्रोडक्ट्स को इंडिया के अंदर लेकर आता है, बीफ प्रोडक्ट्स को नहीं लेकर आता, क्योंकि इंडिया के अंदर बीफ को कंज्यूम नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ में हमने ये भी देखा था कि जब नवरात्रि आती है तो आपका जो मैकडोनल्ड है वो ज्यादातर या इवन मतलब पूरी ही तरह से वेजिटेरियन हो जाता है, क्योंकि उसको पता है कि इस एक टाइम पे मेरे जो नॉनवेज प्रोडक्ट्स हैं वो सेल आउट नहीं होंगे। तो क्यों? क्योंकि उसने यहाँ पर इंडियन कल्चर के साथ में मिक्सअप कर लिया है।
मैकडोनल्ड उसका फॉरेन प्रोडक्ट है, मतलब फॉरेन कंपनी है, वो इंडिया के अंदर आई है, दैट इज Globalisation. लेकिन वो लोकल कल्चर के साथ में मिक्स हो रही है, दैट इज ग्लोकलाइजेशन। ये एक चीज हमने पढ़ी है। तो सेम वे में यहाँ पर भी हो रहा है कि जो आपके ग्लोबल लेवल पर जो मतलब चैनल्स चलते हैं, जो भी television कंपनीज हैं, जब वो इंडिया के अंदर अपने चैनल्स को लेकर आती हैं तो वो इंडियन ऑडियंस के अकॉर्डिंग प्रोग्राम्स में, मतलब जो भी सारे प्रोग्राम्स होंगे, जो भी सारे चैनल्स होंगे, उनको टेलीकास्ट करते हैं। क्लियर है? आइए भी समझ में। Then the early strategy of Sony International was to broadcast 10 Hindi films a week, gradually decreasing the number as the station produced its own Hindi language content. अब जो आप सोनी इंटरनेशनल मतलब सोनी टीवी चलती है ना, आप देखते हो बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम चलते हैं, तो जनरली जब सोनी इंडिया के अंदर आया था तो उसका पर्पस ये था कि वो पूरे वीक में करीब 10 हिंदी फिल्म्स को अपने चैनल पर दिखाएगा, तो उससे उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। बट धीरे धीरे करके उसको ये एक चीज़ रियलाइज हुई कि उसकी मूवीज के, हिंदी फिल्म्स के जो कहीं ना कहीं से ये जो ब्रॉडकास्टिंग है ये कम हो गई और हिंदी लैंग्वेज में उसने अपने कंटेंट को प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। मतलब उसने अपनी तरह से जो है कुछ प्रोग्राम्स वगैरह बनाने स्टार्ट किए हिंदी लैंग्वेज में और फिर उनको टेलीकास्ट करना स्टार्ट किया, जिसकी वजह से सोनी इंटरनेशनल की जो पॉपुलैरिटी है वो इंडिया के अंदर और ज्यादा बढ़ जाती है। आज आप देखो कितने सारे प्रोग्राम्स आते हैं सोनी टीवी के ऊपर या सोनी के जो चैनल्स हैं उसके ऊपर। Then the majority of the foreign networks have now introduced either a segment of Hindi language programming, जैसे आपका एमटीवी इंडिया है, या वो पूरी तरह से न्यू हिंदी लैंग्वेज चैनल बन चुके हैं, जैसे स्टार प्लस है, तो पहले स्टार टीवी आया था हमारे यहाँ पर, बट फिर उसने देखा कि इंडियन ऑडियंस को अगर मुझे जो है इन्फ्लुएंस करना है तो मुझे हिंदी लैंग्वेज में चैनल्स देने पड़ेंगे। तो उसने क्या करा, उसने अपना पूरा जो सेगमेंट है वो हिंदी लैंग्वेज के ऊपर बना लिया और उसने कहीं ना कहीं अपने आप को भी चेंज कर लिया। तो वो स्टार टीवी से स्टार प्लस हो गया और आपको खुद पता होगा कि स्टार प्लस की पॉपुलैरिटी कितनी ज्यादा है, कितने मतलब प्रोग्राम्स उसके ऊपर आते थे और अभी भी ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिसको मतलब आपके घरों में याद किया जाता होगा ना कि पहले वो एक प्रोग्राम आया करता था, तो कोई सा एक जो है वो तुलसी करके कोई प्रोग्राम आया करता था पहले के टाइम में, है ना, मतलब जब हम लोग तो बहुत छोटे हुआ करते थे, हमारे घर में देखा जाता था, तो स्टार प्लस पे ऐसे ढेर सारे प्रोग्राम्स आते थे जिनने कहीं ना कहीं लोगों की लाइफ को बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस किया। और वो ऐसे प्रोग्राम्स एक तो वो सालों तक चलते थे, मतलब करीब पांच छह साल तक चलते थे, इतने लंबे लंबे प्रोग्राम्स होते थे, इतने सारे मतलब उसके एपिसोड्स हुआ करते थे, तो लोग क्या बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो चुके थे उससे और बहुत ही ज्यादा अपनी लाइफ को जो है कनेक्ट कर लेते थे। जैसे हमने देखा कि जब हमने television पढ़ा था इंडिपेंडेंट इंडिया में, तो हमने ये एक चीज देखी थी कि कैसे लोग जो है टीवी पर अपने सारे प्रोग्राम्स वगैरह को देखने के लिए सारा काम धाम निपटा के, के जो है अपना बैठ जाते थे कि हमको ये सारी चीजें देखनी है, और उन चैनल्स वो जो भी सीरियल्स वगैरह आते थे उसके साथ में खुद भी कनेक्ट कर लिया करते थे। तो यहाँ पर भी वही सारी चीजें होती थी।
देन इसके बाद में आपके जैसे स्टार स्पोर्ट्स है, ESPN है, तो ये सभी डुअल कमेंट्री या ऑडियो साउंड ट्रैक हो गए हिंदी में। मतलब कि चैनल आपका जो पूरा शो जो टेलीकास्ट हो रहा है, जो वीडियो है आपका, वो पूरा उसी में दिख रहा है जो पर्टिकुलर जिस लैंग्वेज में। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कोई चैनल है जो इंग्लिश लैंग्वेज में आता है, तो वो और उसी में पूरा तरह, उसी तरह से पूरा वीडियो दिखाया जाता है, तो वो आज सेम वैसे ही रहा है, बट उसमें आपने जो ऑडियो ट्रैक है उसको हिंदी कर दिया, मतलब कि उसको, उसको आपने बताना हिंदी में स्टार्ट कर दिया। जैसे बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स चैनल्स आते हैं जहां पर जो कमेंट्री है वो इंग्लिश में हो रही होती है, लेकिन आपको उसको हिंदी में दिखाया जाता है कि क्या सारी चीजें कही जा रही हैं। तो इस तरह से उन्होंने अपनी ऑडियंस को और ज्यादा अट्रैक्ट करने के लिए बहुत सारे ऐसे फॉरेन नेटवर्क्स ने ये सारी चीजें करी कि एक उसका अपना हिंदी सेगमेंट लॉन्च कर दिया, तो जैसे MTV India जो है उसको लॉन्च किया गया, फिर जैसे स्टार प्लस है, स्टार स्पोर्ट्स है, तो इस तरह से जो आपका पूरा ये television इंडस्ट्री, इसमें इस तरह से चेंजेस आने स्टार्ट होते हैं, इस तरह से इसका एक्सपेंशन होता है Globalisation के बाद में। The larger players have launched specific regional channels in languages such as Bengali, Punjabi, Marathi, Gujarati. Perhaps the most dramatic adoption of localization was carried out by Star TV. तो मतलब ऐसे बहुत सारे प्लेयर्स थे जिन्होंने अपने रीजनल चैनल्स लेकर आ गए, जैसे बंगाली हो गया, पंजाबी हो गया, मराठी हो गया, गुजराती हो गया। तो इस तरह से जो है सभी अपने अपने रीजनल लैंग्वेज में चैनल्स वगैरह लेकर आते हैं। बट सबसे ज़्यादा अगर किसी ने इफेक्ट किया था पूरी पॉपुलेशन को तो वो कहीं ना कहीं स्टार टीवी था, जिसके वजह से मतलब जिसने लोकलाइजेशन करके अपना एक फिनोमिनल एक्सपेंशन इंडिया के अंदर किया। And in October 1996 Star Plus, initially an English language और English general entertainment channel originating from Hong Kong, began producing a Hindi language belt of programming between 7 to 9 PM. यहाँ पर वो ये बता रहे हैं कि 1996 में जो आपका अक्टूबर 1996 में स्टार प्लस है, जो कि स्टार्टिंग से एक इंग्लिश लैंग्वेज चैनल था, मतलब उस पर इंग्लिश में सारे जो है एंटरटेनमेंट चैनल्स प्रोग्राम्स वगैरह आया करते थे। हांगकांग से जो है मतलब इसका ओरिजिन है कि हांगकांग से इंडिया में इसको लॉन्च किया गया, बट 1996 तक ये स्टार प्लस चैनल जो है ये अपने खुद के हिंदी लैंग्वेज बेल्ट के प्रोग्राम्स लेके आता है, जो कि 7 से 9 बजे तक जो है आपके टेलीकास्ट हुआ करते थे और उस पर बहुत सारे प्रोग्राम्स आया करते थे। By February 1999, the channel was converted to a solely Hindi channel and all English serials shifted to Star World, the network's English language international channel. और फिर आपके फरवरी 1999 तक, उस एक टाइम तक इस पूरे ये जो स्टार प्लस चैनल है इसको पूरी तरह से जो है मतलब हिंदी चैनल में कन्वर्ट कर दिया गया और इसको जो बाकी उसके सारे इंग्लिश चैनल थे उसको स्टार वर्ल्ड पे टेलीकास्ट करने स्टार्ट कर दिया और इस तरह से ये एक जो है पूरा इंटरनेशनल लेवल का चैनल बन जाता है। And both Star and Sony continue to dub US programming for younger audience as children appear to be able to adjust to the peculiarities that arise when the language is one and the setting another. तो दोनों ही, एक स्टार और सोनी दोनों ही चैनल जो है आ, मतलब आ, ऐसे जो यूएस प्रोग्राम्स वगैरह आते थे उसको डब करके यंगर ऑडियंस को दिखाया करते थे।
क्योंकि जनरली जो चिल्ड्रन वगैरह होते थे वो एडजस्ट कर लेते थे, मतलब इंग्लिश, हिंदी और जो भी सारी लैंग्वेजेस होती थी उसमें अच्छे से एडजस्ट कर पाते थे। तो यंगर ऑडियंस के लिए स्पेशली जो है डब प्रोग्राम्स भी आते थे। And most television channels are on throughout the day 24/7। और बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो आपके 24/7 चलते हैं, मतलब पूरे टाइम चलते हैं। आज के टाइम में तो बहुत सारे चैनल्स हैं ऐसे जो चलते रहते हैं। अब जैसे बहुत सारे चैनल्स को ये पता है कि भाई रात भर हमारा प्रोग्राम कोई नहीं देखेगा, मतलब फॉर एग्जाम्पल मान लो 1 बजे से लेके, अ, 5 बजे तक तो कोई भी जो है सीरियल नहीं देखते ना, मोस्टली बहुत कम लोग हैं जो ऐसे देखते होंगे, बट 90% तो नहीं देखते, लोग सो रहे होते हैं। तो वो क्या करते हैं उस एक टाइम पर जैसे कुछ ऐसे प्रोग्राम चला देना, जो जैसे आज के टाइम में मैंने देखा था ऐसे एक आध बार कि वो जो कुछ ऐसे गुरु वगैरह होते हैं ना, तो वो आपको किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं, आपकी हेल्थ रिलेटेड चीज़ों के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो बहुत कम लोग उसको देखते हैं, तो इसलिए वो उस एक टाइम पर चलाते रहते हैं। बट ऐसा नहीं है कि कोई भी प्रोग्राम बंद रहता है, मतलब कोई भी चीज़ नहीं आ रही है television के ऊपर, वो कुछ ना कुछ टेलीकास्ट करते ही रहते हैं। तो 24/7 भी चलने वाले ऐसे बहुत सारे television चैनल्स हैं। And the format for news is lively and informal. और जिस तरह का एक फॉर्मेट होता है ना, वो बहुत लाइवली, बहुत ही इनफॉर्मल होता है, जहां पर आपको हर एक इंफॉर्मेशन जो है प्रोवाइड की जाती है। So news has been made far more immediate, democratic and intimate. Television has fostered public debate and is expanding its reach every passing year. So this brings us to the question whether serious political and economic issues are neglected. तो क्या होता है कि अब जैसे न्यूज़ है तो न्यूज़ बहुत ज़्यादा डेमोक्रेटिक, इंटीमेट इस तरह की दिखाई जाती है, और television पर जो है बहुत सारे ऐसे पब्लिक डिबेट्स वगैरह होते रहते हैं, बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब that is expanding its reach every passing year, जिसकी वजह से जो television वर्ल्ड की रीच है वो हर एक साल बढ़ती ही चली जा रही है। और आज ऐसा कहना बिल्कुल गलत होगा कि television जो है अब के टाइम में इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, आज भी लोग देखते हैं। मतलब आज एक सिनेरियो बस इतना चेंज हुआ है कि जैसे अब आप, जैसे आप भी हो, अब आप कॉलेजेस वगैरह में जाओगे तो आपके पास में अपने पर्सनल मोबाइल फोन्स होंगे, मे बी आज भी आपके पास में होते होंगे, तो आप अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा बिजी हो जाओगे, फिर आप जॉब वगैरह पर जाओगे, आप बहुत ज़्यादा बिजी हो जाओगे अपनी लाइफ में, तो जनरली आपका सारा काम मोबाइल पर ही होगा। बट बहुत बार ऐसा भी होता है कि आप जब घर बिल्कुल थक हार के जाते हो तो आपने थोड़ी देर टीवी ऑन कर ली, या जैसे स्पेशली यंग यूथ तो आज के टाइम में ज़्यादातर मोबाइल फोन्स पर ही बे-, पूरी तरह से मतलब बेस्ड रहता है, तो वो क्या कहते हैं कि जैसे उन्होंने देखा कि मोबाइल फोन्स वगैरह पर सारी चीज़ें, सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, तो वो मोबाइल फ़ोन्स को देखते रहते हैं और बहुत कम जो है टीवी को देखा करते हैं। बट आज भी जो बच्चे हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं, मतलब आपके टीनेज तक जितने बच्चे हैं, और उसके बाद में जो आपकी ओल्डर पॉपुलेशन है, मतलब मे बी 40 प्लस जो आपकी पॉपुलेशन है, वो आज भी टीवी चैनल्स को ही देखती है, आज भी वो न्यूज़ वगैरह टीवी पर ही देखी जाती है। आपके पापा लोग के पास में हो सकता है मोबाइल फोन्स होंगे और वो मोबाइल पर भी न्यूज़ देखते होंगे, बट स्टिल उनको टीवी पर भी न्यूज़ देखना होता है, वो न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ को पढ़ते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि इन सारी चीजों की ग्रोथ जो है वो मोबाइल फोन्स की वजह से कर्ब हो गई हो, ये कहना बिल्कुल गलत होगा, और इसकी ग्रोथ जो है वो बढ़ती ही चली जा रही है। तो ये एक क्वेश्चन भी खड़ा करता है कि क्या इसकी वजह से सीरियस पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इश्यूज को नेग्लेक्ट कर दिया गया है? क्या आपको ऐसा लगता है कि television में जो इतनी सारी प्रोग्रामिंग होती है उसमें कहीं ना कहीं पॉलिटिकल या इकोनॉमिक चीजों को नहीं दिखाया जाता है? ऐसा लगता है क्या आपको?
So there is a growing number of news channels in Hindi and English and a large number of regional channels and an equally large number of reality shows, talk shows, Bollywood shows, family soap, soaps, interactive shows, game shows and comedy shows. तो हर एक एस्पेक्ट को कवर अप करने के लिए जो television चैनल्स हैं उनने बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स भी लेके आए हैं जो हिंदी में भी आते हैं, जो इंग्लिश में भी आते हैं, जो रीजनल लैंग्वेजेस में भी आते हैं, ऐसे चैनल्स भी हैं। तो ये एक चीज़ कहना कि इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सेगमेंट को नेग्लेक्ट कर दिया, ये सही नहीं होगा, क्योंकि आज आपको पॉलिटिक्स में क्या सारी चीजें चल रही हैं, पॉलिटिकल न्यूज क्या है, आप न्यूज चैनल लगा सकते हो। आपको इकोनॉमिक्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप उसके लिए भी न्यूज चैनल्स पर जो है सारी चीजों को देख सकते हो। आपको कोई ऐसी चीज चाहिए कि यार कुछ एंटरटेनमेंट का मिल जाए, तो आपने देखा बहुत सारे ऐसे रियलिटी शोज भी आते हैं, बहुत सारे ऐसे टॉक शोज भी आते हैं जहां पर जो है किसी का इंटरव्यू वगैरह लिया जा रहा है, किसी से जो है बातचीत हो रही है, तो हम ऐसी चीजों को भी आज के टाइम में देखते हैं। आपने देखा है बिग बॉस की पॉपुलैरिटी कितनी ज्यादा है, बिग बॉस का तो सभी ने सुना होगा ना, सभी ने देखा भी होगा। और ऐसे बहुत सारे एंटरटेनमेंट television चैनल्स हैं that has produced a new cadre of superstars who have become familiar household names and their private life rivalry on sets feed the gossip columns of popular magazines and newspapers. तो बहुत सारे ऐसे शोज आते हैं, कॉमेडी शोज आते हैं, कपिल शर्मा का शो हम सभी जानते हैं, भारती सिंह को हम सभी जानते हैं, है ना, जानते हैं ना, इन लोगों को हम सभी जानते हैं कि भारती सिंह लाफ्टर क्वीन, कपिल शर्मा जिसका अपना कॉमेडी शो आता है, बिग बॉस से हम जानते हैं कितनी ज्यादा पॉपुलर जो है मतलब ऐसे लोग हो चुके हैं, ऐसे मतलब बहुत सारी वो बोलते हैं ना क्या बन चुके हैं, सुपरस्टार बन चुके हैं लोग। तो ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाई कि television पर ऐसे बहुत सारे चैनल्स आते हैं, मतलब फिल्म्स के थ्रू तो फिल्म स्टार बनते ही हैं लोग, बट television वर्ल्ड में ये जो सारा कुछ मतलब वो भी आपके फिल्म television का ही पार्ट है, बट जो आपको टीवी पे प्रोग्राम्स दिखाए जाते हैं, फिल्म को छोड़ दो, फिल्म के अलावा मैं सारी चीजें बता रही हूँ कि जैसे आपके रियलिटी शोज आते हैं, कौन बनेगा करोड़पति आपने देखा होगा। अब कौन बनेगा करोड़पति में कोई ऐसा पर्सन है जिसने जो है मतलब पूरी लेवल्स पार करी और करीब उसने सात करोड़ तक जो है सारे पैसे कमाए, तो किस तरह से उसने पूरी इस जर्नी के बारे में सारा कुछ बताया, सब कुछ, तो वो पर्सन एक पॉपुलर बन जाता है, वो सुपरस्टार बन जाता है। तो ये सारी चीजें भी पॉसिबल हो पा रही हैं just because of this entertainment television. कोई किसी चीज के बीच में कोई राइवलरी चल रही, कोई लड़ाई होगी, बिग बॉस में किसी के बीच में लड़ाई होगी मैगी बनाने के पीछे या किसी भी चीज के पीछे, एक एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको, खाना बनाने के पीछे, तो वो बड़ी गॉसिप होती है। अगर आपका फ्रेंड बिग बॉस देखता है तो आप उसके साथ में डिस्कस करोगे, अरे पता है वो उधर जो वो पूजा शर्मा थी ना, उनके साथ में ऐसी लड़ाई हो गई है, ये थी तो वो हो गई, मतलब मेरे को ऐसे बिल्कुल याद नहीं है, बट मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह से ये जो सारे शोज होते हैं इसमें किसी तरह की कोई राइवलरी है, किसी तरह की कोई गॉसिप वगैरह चल रही है, तो वो सारी चीजें बहुत पॉपुलर हो जाती है न्यूज़पेपर्स में भी, मैगजीन्स में भी। आपने देखा कितने सारे शोज आते हैं, आज के टाइम में भी आते हैं, आप भी उन बहुत सारी चीजों को फॉलो करते होंगे। ऐसे बहुत सारे फैमिली सोप्स आते हैं जिन्हें हम अक्सर देखते हैं। वो आपको याद होगा तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसके तो कितने सारे एपिसोड्स आए हैं और उसके हर एक पर्सन जो है वो कितना ज़्यादा पॉपुलर है, कितने सालों से वो प्रोग्राम जो है वो चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई just because of this entertainment television industry and most of these are modelled along the lines of western pro. अब ये बहुत सारे जो प्रोग्राम्स होते हैं जो हमको टीवी पे देखने को मिलते हैं वो जनरली जो वेस्टर्न कंट्रीज में प्रोग्राम का एक पूरा सेटअप चल रहा है उस लाइन पर बने होते हैं। जैसे आप बिग बॉस देखोगे तो बिग बॉस जो है वो फॉरेन कंट्री में चलता था शो, तो उससे इंस्पायर होके फिर इंडिया का अपना शो बन गया। तो इस तरह से फॉरेन कंट्री के जो वेस्टर्न कंट्रीज के जो लाइन्स होती थी उसके ऊपर जो है प्रोग्राम्स बनाए जाते थे और इंडिया में भी टेलीकास्ट किए जाते थे। देन, uh, बहुत सारे ऐसे रियलिटी शोज जैसे कौन बनेगा करोड़पति है, इंडियन आइडल है, बिग बॉस है, ये सभी बहुत ज्यादा पॉपुलर है। आप देखो कितने ज्यादा डांस रियलिटी शोज वगैरह आते हैं। इसके बाद में एक वो शो भी आता है ना जिसमें आप अपना पोटेंशियल, मतलब आपके अंदर क्या सारी पोटेंशियल है, आप क्या एक चीज, चीज कर सकते हो, आपका क्या हुनर है, हुनर करके ऐसे कुछ आता है ना, तो आप उसमें वो सारी चीजें दिखा सकते हो। तो ये एक तरह से देखो आपको एंटरटेनमेंट तो प्रोवाइड कर ही रहे हैं, आपको अपॉर्चुनिटीज भी दे रहे हैं, इन रियलिटी शोज में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, आप सुपरस्टार बन सकते हो। तो ये सारी चीजें इस तरह से बहुत सारे लोगों को देखो एम्प्लॉयमेंट भी मिला है। तो सोसाइटी से भी उसको रिलेट करके समझो कि इसके थ्रू बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिलना स्टार्ट हुआ है। एंटरटेनमेंट तो मिल ही रहा है और बहुत सारे सोशल इश्यूज को उठाया जाता है जिसके थ्रू आपको बहुत सारी चीजों के बारे में पता चलता है। अब जैसे देखो आप कभी न्यूज़ देखोगे, आप कभी न्यूज़पेपर में पढ़ोगे, कभी जो न्यूज़ चैनल्स है उसमें आप देखोगे, बहुत बार ऐसा दिखाया जाता है, मतलब न्यूज़पेपर में तो हर एक एस्पेक्ट को कवर नहीं किया जाता, लेकिन television के थ्रू पूरी कंट्री, पूरे वर्ल्ड को कवर अप किया जा सकता है। न्यूज़पेपर तो डेली बेसिस पर होता है, तो जनरली आपके रीजनल जो रीजन है उससे रिलेटेड होता है, आपके लोकल एरिया से रिलेटेड होता है। अब जैसे आप देखो, एक बार ऐसा कुछ रिपोर्ट दिखाई गई थी कि कोई ऐसा आइसोलेटेड विलेज था, उसके पास में कुछ लोग रहते थे, तो वहाँ पर आप सोचो कि उनको पानी भी नहीं मिलता था, इतनी ज़्यादा मतलब वहाँ पर पावर्टी थी, इतनी ज़्यादा पावर्टी थी कि वहाँ लोगों को ना पानी मिलता था, ना उनके पास में खाने के लिए अनाज होता था। तो क्योंकि बहुत ही ड्राई रीजन में वो लोग रहते थे, तो वहाँ का लैंड भी अनप्रोडक्टिव था और पानी जनरली जो है वो लोग मतलब जो है अंडरग्राउंड वाटर को कहीं ना कहीं से निकालने की कोशिश करते थे, बट नहीं मिलता था। तो वहाँ के जो लोग होते थे ना, वो एक कोई घास आती है उसकी रोटियाँ बनाकर खाया करते थे, ऐसा एक बार न्यूज़ के अंदर जो है दिखाया गया था। तो मतलब कितनी ज़्यादा लेवल ऑफ पावर्टी है कि हम लोग हैं, हमारे पास तो इतना ज़्यादा खाने को होता है। बहुत बार ऐसा होता है, आपने भी देखी होगी ये चीज़, मतलब ये मैं आपको अपार्ट फ्रॉम दिस एक चीज़ बता रही हूँ कि बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास में बहुत सारा खाना होता है और बहुत अच्छा, बहुत यमी, बहुत टेस्टी हम जो है मतलब बर्गर खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, सैंडविच खाते हैं, घर में भी जो है रोटी दाल चावल बनता है, कभी-कभी उसको छोड़ देते हैं और बाहर की चीज़ों को खा लेते हैं। बहुत बार हम खाने को फेंक भी देते हैं, बहुत बार हम वेस्ट करते हैं कि जैसे कभी-कभी ऐसा भी होता है कि खाना बच गया तो मम्मी के डर से जो है उसको हम फेंक देते हैं, डस्टबिन में डाल देते हैं, किसी मतलब कहीं भी उसको जो है डाल देते हैं, उसको फेंक देते हैं। इस तरह से हम चीज़ें करते हैं। बहुत बार हम खाना फेंकते हैं, फेंकते हैं ना, बहुत बार ये चीज़ें होती हैं।
तो आप देखो कि हमारे पास में इतना एक्सेस है कि हम कभी उस एक चीज़ को फेंक भी देते हैं कि वो एक्स्ट्रा हो गया है तो इसको हटा दो, अब ये चीज़ खराब हो जाएगी, इसको हटा दो। बहुत बार वेस्ट ऑफ फूड मैं आपको बता रही हूँ कि हमारे यहाँ पर होता है, हम वाटर को भी बहुत वेस्ट करते हैं। कभी-कभी हम टैप ओपन ही छोड़ देते हैं। जैसे आपको ये स्कूल में ये चीज़ सिखाई जाती थी ना कि आप ब्रश कर रहे हो तो आपको टैप को जो है बंद करके रखना है, जब आपका जो है आपकी ब्रशिंग हो जाए, टीथ ब्रशिंग आप कर रहे हो, उसके बाद में आप टैप ओपन करो, जितना आपको वाटर रिक्वायर्ड है आप उतने को यूज करो, बेफालतू का वाटर वेस्ट ना करो। ये चीज़ आपको क्यों सिखाई जाती थी? क्योंकि आपके पास में वो सारी चीज़ें हैं, आपके पास में खाना है, आपके पास में पानी है, तो आपको उसकी वैल्यू समझनी चाहिए। वरना आप ऐसे लोगों को भी देखो जिनके पास में शायद पूरे दिन के अंदर दो टाइम उनको खाना भी नहीं मिलता, और बहुत बार तो ऐसे लोग भी होते हैं जिन्हें एक टाइम भी नहीं मिलता। बहुत बार आपने ये भी देखा होगा कि लोग डस्टबिन के अंदर से खाना उठा के खा रहे होते हैं जो शायद हम में से किसी ने फेंका होता है। तो इसीलिए इनका वेस्टेज नहीं करना चाहिए। ये मैं अपनी तरफ से आपको एक चीज़ बता रही हूँ कि इसका वेस्टेज जो है हमको नहीं करना चाहिए। उसको अगर आपका खाना, पहली चीज़ तो आप लिमिटेड लो, आप जितना खा सकते हो आप उतना ही खाना लो, और अगर कहीं आपको ऐसा लगता है कि ये वेस्ट होने वाला है, बहुत ज़्यादा है, तो आप किसी ज़रूरतमंद को उस एक चीज़ को दे दो, लेकिन उसको ऐसे फेंको मत, है ना। तो ये एक चीज़ मैं आपको बता रही हूँ। अब ये जैसे इश्यूज़ की मैं बात कर रही हूँ, सोशल इश्यूज़ की मैं आपसे बात करूँ कि जैसे बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है और बहुत सारी चीज़ें, तो उसके बारे में हमको न्यूज़ चैनल्स के थ्रू दिखाया जाता है, हमको टीवी पे उनके बारे में दिखाया जाता है। बहुत सारे ऐसे डेली एपिसोड्स बनते हैं जिसमें हमको पावर्टी दिखाई जाती है, जिसमें हमको वुमेन्स की कंडीशन को दिखाया जाता है, जिसके अंदर हमको कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज़ को दिखाया जाता है, जिसके अंदर हमको दलित पर्सपेक्टिव भी दिखाया जाता है, जिसके अंदर हमको जो है मेल्स के बारे में भी, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ सारी एट्रॉसिटी, सारी इनइक्वालिटीज़ जो है सिर्फ फीमेल्स के ही साथ में होती है, मेल्स भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, हमें उस एक चीज़ को भी दिखाया जाता है। तो वो ये जो सारे टॉपिक्स होते हैं, ये जो सारे इशूज़ होते हैं, जो कुछ फिल्म्स के थ्रू भी दिखाए जाते हैं, ये जनरली आपको जागरूक करने के लिए होते हैं, आपको बताने के लिए होते हैं। जैसे आपने एक मूवी देखी होगी, के जी एफ देखी आपने या नहीं देखी है, तो उसको देखो, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि कितनी ज़्यादा पावर्टी होती है उसके घर में, जिससे वो इतना इंस्पायर होता है कि मुझे जो है इतना सारा पैसा कमाना है, इतना सारा पैसा कमाना है कि कभी ये चीज़ मुझे फेस ना करनी पड़े। तो जैसे उसमें वो कोई सा ऐसा एक सीन दिखाया ना कि जहाँ पर आ, किसी वो एक कोई बहुत ही पुअर लेडी रहती है जिसका खाना जो है वो रोड पर गिर जाता है, तो वो उसको उठाने के लिए जो है भागती है। अब आप हो, आपका खाना रोड पर गिर जाएगा तो आप उसको छोड़ देते हो कि ठीक है जाने दो, हमारे पास में हम और ले लेंगे। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास में और ज़्यादा उसको खरीदने का पैसा भी नहीं होता। तो ऐसे इश्यूज आपको television प्रोग्राम्स के थ्रू दिखाए जाते हैं जो आपको सोशल इश्यूज, सोसाइटी में क्या सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, पॉजिटिव नेगेटिव हर एक एस्पेक्ट को दिखाती है। तो ये एक पर्पस भी है, मतलब एंड <clears throat> एंटरटेनमेंट तो है, एंटरटेनमेंट के साथ साथ में आपको किस तरह से ये सोसाइटी के साथ में रिलेट करते हैं, पूरे वर्ल्ड के साथ में रिलेट करते हैं, क्योंकि आप कहीं भी रहते हो आपको थोड़ी पता कि पूरे वर्ल्ड में क्या सारी चीजें चल रही हैं, बट आपको कैसे पता चलता है? न्यूज़पेपर के थ्रू, न्यूज़ चैनल्स के थ्रू, साथ ही साथ में television के थ्रू। तो ये इंपॉर्टेंस है mass media और कम्युनिकेशन का जो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ रहे हैं। मतलब ऐसे मत सोचना कि ये क्या television Print Media पर हमको ये सारा चैप्टर दिया गया है, ये आपको टेक्नोलॉजी के बारे में तो बता ही रहा है और साथ ही साथ में कैसे इन सारी चीजों के थ्रू, मतलब थ्रू आप सोसाइटी को समझ सकते हो, आप सारी प्रॉब्लम्स को समझ सकते हो, सारी प्रॉस कॉन्स हर एक चीज को देख सकते हो just because of all these things. तो इसीलिए इसको हम Sociology के अंदर पढ़ रहे हैं। अब देखो एक एग्जाम्पल इसके अंदर दिया था आपको, मतलब बॉक्सेस वगैरह में, द रेस्क्यू ऑफ प्रिंस, और ये जो स्टोरी दी है ना ये मैंने खुद ने भी देखी हुई है, ठीक है। देखो क्या होता है, एक पांच साल का बच्चा होता है, उसका नाम होता है प्रिंस, ओके। तो वो क्या करता है, वो 55 फीट बोरवेल के अंदर गिर जाता है खेलते खेलते, अल, अल्दे अल्दे हरही विलेज कुरुक्षेत्र हरियाणा के अंदर जो है, ए, मतलब वहां का ये एक पूरा बताया गया है, ये एक रियल स्टोरी है, ठीक है। क्या होता है कि वो पर्सन जो है 55 फीट की बोरवेल होती है और बहुत बार ऐसा आपने देखा होगा कि बोरवेल्स को जो कंस्ट्रक्टर्स होते हैं ना वो मतलब बंद करना भूल जाते हैं, बोरवेल करी उसको वैसे ही खुला छोड़ के चले जाते हैं, बच्चे बच्चे खेलते रहते हैं तो वो जनरली क्या होता है उसके अंदर गिर जाते हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं आज के टाइम में जहां बोरवेल के अंदर बच्चे गिर गए, ठीक है। तो क्या होता है, ये जो प्रिंस होता है ये बच्चा खेलते खेलते पांच साल का होता है, ये गिर जाता है उसके अंदर और इसको रेस्क्यू करने में आर्मी लगाई जाती है। आप सोचो आर्मी जो है इसको रेस्क्यू करने के लिए आती है, क्योंकि नहीं पता ना बच्चा गिर गया है, कैसे उसको हमको बाहर निकालना है, क्या कैसे हम सारी चीजों को करें, बहुत प्रयास किए जाते हैं बट कुछ नहीं हो पाता। तो करीब जो है आर्मी लगाई जाती है करीब 50 आवर्स में, मतलब आप सोचो एक दिन 24 आवर्स का आता है, मतलब होता है, उसको टू डेज से भी ज्यादा टाइम में निकाला जाता है उसके अंदर से। 55 फीट की बोरवेल के अंदर वो गिर जाता है और उसको रेस्क्यू करने में इतना पूरा टाइम लगता है, 50 आवर्स जो है इसके अंदर लगते हैं। तो क्या किया जाता है कि जैसे मान लो ये बोरवेल है, इसके अंदर ये बच्चा गिर गया है, तो अब भाई बोरवेल के अंदर तो कोई नहीं जा सकता, बहुत पतली होती है ना बोरवेल, बहुत पतली होती है। तो क्या किया, उसके साइड में ही एक और जो है बोरवेल कराई जाती है, जिसके थ्रू क्या किया जाता है कि along with food closed circuit television camera had been lowered into the shaft in which the little boy was trapped. तो क्या करते हैं कि ये वाली जो बोरवेल है इसके अंदर एक छोटा सा कैमरा डालते हैं, इस कैमरे के थ्रू ताकि हम बच्चे के ऊपर नजर रख सके कि वो ठीक है, उसको कोई दिक्कत तो नहीं हो रही। क्योंकि अब यहाँ पर एक बोरवेल को अगर आप वापस से वो कर रहे हो, मतलब वापस से आप जो है एक यहाँ पर पूरा डग कर रहे हो एक वेल को, तो उसमें टाइम तो लगेगा। ऐसा तो है नहीं कि जस्ट दो घंटे के अंदर वो जो है उसको आप डग कर दोगे, उसमें बहुत टाइम लगता है। और मेन चीज ये भी है कि जैसे आप तो यहाँ पर हो, आप यहाँ पर हो, ऊपर हो, लेकिन ये बच्चा बोरवेल के अंदर गिरा है और आप यहाँ पर उसको जो है डग कर रहे हो वेल को, तो कहीं इसकी वजह से इसको डग करने में इस बच्चे को कोई परेशानी ना हो, तो उसमें क्या होता है बहुत टाइम लगता है।
तो जनरली जो है उसको फूड वगैरह सप्लाई किया जाता है, इस बोरवेल में जो है ऐसे करके उसको फूड वगैरह दिया जाता है और एक छोटा सा कैमरा लगाया जाता है जिसके थ्रू हम उसकी एक्टिविटीज को देख सकें। और टू न्यूज चैनल्स जो हैं they suspended all other programs and reporting all the other events. तो क्या होता है, दो ऐसे न्यूज चैनल्स होते हैं, मतलब ये सारी चीजों के बारे में लोगों तक कैसे पहुंचता है, ये तो एक छोटे से गाँव की बात है तो वहीं की बात है तो उतने ही लोगों को पता होगा, बट क्या होता है दो न्यूज चैनल्स होते हैं जिनको मतलब ये इंफॉर्मेशन तो लगी जाती है, तो वो क्या करते हैं वो अपने सारे प्रोग्राम्स को कैंसिल कर देते हैं और दिन रात टेलीकास्टिंग करते हैं सिर्फ और सिर्फ इस बच्चे की जो कि बोरवेल के अंदर गिर गया, इसको रेस्क्यू करने में क्या सारी चीजें हो रही हैं उसको लेके वो रिपोर्टिंग करते हैं। अब देखो बोरवेल के अंदर क्या होता है, फुटेज तो आपने लगा दिया, बट वहां पर जो है मतलब इंसेक्ट्स भी हैं, फिर वो बच्चा बेचारा सो भी रहा है, रो भी रहा है, अपनी मम्मी के लिए जो है मतलब रो भी रहा है, ये सारी चीजें भी हो रही है। पांच साल का ही बच्चा है, कोई बहुत बड़ा बच्चा तो है नहीं। तो उनने क्या करा, पूरी उसकी रिपोर्टिंग करी और रिपोर्टिंग करी और साथ ही साथ में आसपास जो भी लोग होते थे, क्या होता था, अब जैसे उसके बारे में न्यूज पर दिखाया जा रहा है और दिन रात न्यूज पर दिखाया जा रहा है, सब देख रहे हैं, सबको एक जो है इमोशनल कनेक्ट उसके साथ में हो जाता है जिस तरह से पूरी स्टोरी को दिखाया जाता है। और ये चीज तो है, आप ही सोचो आपके घर में मान लो कोई छोटा बच्चा है या आपके पड़ोस में कोई बच्चा है जिससे आप बहुत ही ज्यादा इमोशनली कनेक्ट हो, बट वो किसी मुश्किल में आ जाता है, परेशानी में आ जाता है, तो हम सब सोचने लग जाते हैं। अब सबको ये लग रहा था कि यार बताओ वो बोरवेल खुली छोड़ दी, अब वो बेचारा बच्चा उसके अंदर गिर गया, अब किस तरह से जो है वो उसको रेस्क्यू किया जाएगा, कैसे वो बाहर आएगा, जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा, इस चीज को लेके सबके अंदर रहता है। और पूरा देश, आप मतलब यकीन नहीं मानोगे इस चीज का, बट पूरा देश जो है वो प्रिंस की स्टोरी को देख रहा होता है। और सिर्फ इंडिया के अंदर ही नहीं, मतलब क्योंकि टेलीकास्टिंग तो सब जगह चलती है, तो कहीं ना कहीं ये इशू जो है थोड़ा बाहर तक भी जाने लग जाता है, आसपास की कंट्रीज में भी, और धीरे धीरे करके जो है बहुत हाईलाइट होता है ये टॉपिक। और जो न्यूज चैनल्स होते हैं ना, वो आस, आसपास में जो भी लोग होते हैं उनसे पूछते हैं कि आपको क्या लगता है प्रिंस के बारे में, आप उसको बचा लेंगे। और जो लोग प्रिंस को जानते थे तो उसके बारे में जो है सबसे पूछते हैं, तो सब बताते हैं अरे नहीं नहीं बहुत अच्छा बच्चा था, उसकी माँ जो है दिन रात रो रही है। तो इस तरह से हर एक चीज को उसमें दिखाया जाता है। आप मतलब उसके बाद में बहुत सारे लोग होते हैं जो मंदिरों में जाके प्रिंस के लिए प्रे करने लग जाते हैं। और ये एक चीज भी होती है कि जब आप टीवी पर उस एक चीज को देख रहे होते हो न्यूज चैनल पे, तो बहुत सारे घरों में जो है ना मतलब दिए भी जलाए जाते हैं कि प्रिंस जो है वो ठीक हो जाए इस एक चीज के लिए। आप सोचो मतलब ये तो किसी और की चीज है ना, मतलब उनका बच्चा है वो बोरवेल में गिरा, हमें क्या लेना देना, बट उस एक चीज को पूरी जो है कंट्री से रिले, पूरे कंट्री के लोग उस एक प्रिंस, उस बच्चे के साथ में जो है कनेक्ट कर लिए जाते हैं। इसके बाद में thousands of people had descended at the site and several free community kitchens were run for two days. और बहुत सारे लोग जो हैं मतलब उस एक एरिया में चले जाते हैं देखने के लिए, उसके रेस्क्यू के लिए जो आसपास के होते हैं, और दो दिन तक यहाँ पर कम्युनिटी किचन चलती है जहाँ पर फ्री में लोगों को खाना खिलाया जाता है, ताकि मतलब जो भी वहां पर आ रहे हैं, जो भी वहां पर रुक रहे हैं, उसके बारे में, उसके बच्चे के लिए ये सारी चीजें होती है। आप सोचोगे एक छोटा सा इशू, बट ये छोटा सा इशू नहीं था उस एक टाइम की जब मैं बात कर रही हूँ आपसे, तो वहां पर इस एक चीज को मतलब बहुत हाईलाइट किया जाता है और बहुत धीरे धीरे करके जो है ये एक मतलब कंसर्न बन जाता है सभी के लिए। सभी जो है मतलब मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा में उसके लिए प्रे करते हैं और ऐसे इंस्टेंसेस अक्सर जो है टीवी पर दिखाए जाते हैं जो कहीं ना कहीं किसी और की पर्सनल लाइफ से रिलेटेड होते हैं, बट आप उसके साथ में कनेक्ट कर लेते हो। फाइनली रेस्क्यू हो जाता है, प्रिंस को बचा लिया जाता है और वो बच्चा जो है मतलब सही सलामत बाहर आ जाता है। आज तो बहुत बड़ा भी हो गया है और बहुत मतलब ये जो स्टोरीज होती हैं ना, ये सारी चीज़ें क्या कहती है आपको आपकी पर्सनल लाइफ को जो मतलब आपकी अपनी पर्सनल लाइफ जो है वो सबके साथ में कनेक्ट हो जाती है, आप अपने आप को उसके साथ में कनेक्ट कर लेते हो। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है Mass Media और Communication की, कि जो मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया ना कि आप कंट्री में किसी भी कॉर्नर में हो बट आप पूरे वर्ल्ड के साथ में कनेक्ट कर सकते हो। और ये सबसे अच्छी बात होती है आपके Print Media की और आपके जो television की, आपके रेडियो की, इन शॉर्ट आपके Mass Media and Communication की। तो इस तरह से ऐसे ढेर सारे प्रोग्राम्स आपको दिखाए जाते हैं जो सोशल इश्यूज को तो हाईलाइट करते हैं, इकोनॉमिक इश्यूज को भी करते हैं, पॉलिटिकल इश्यूज को भी करते हैं, हमारे कल्चर को भी करते हैं, हर एक चीज को, हर एक चीज को जो सब आप Sociology के अंदर पढ़ते हो। फिर इसके साथ में जैसे हम सोप ओपेरास की बात करें तो बहुत सारे ऐसे सोप ओपेरास चलते हैं, बहुत सारी ऐसी स्टोरीज हैं जो सीरियल मतलब उनके बनाए जाते हैं, कंटिन्यूसली चलते हुए रहते हैं। कुछ ऐसी इंडिविजुअल स्टोरीज होती हैं जो खत्म हो जाती हैं, कैरेक्टर जो है वो कभी आ जाते हैं कभी डिसअपियर हो जाते हैं, बट जो सोप होता है ना वो चलता रहता है। मतलब कि जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी ऐसा सोप बने, जैसे एक एग्जांपल दूं बालिका वधू का। बालिका वधू मतलब बहुत टाइम पहले स्टार्ट हुआ था और वो प्रोग्राम हम सभी जानते हैं उसके बारे में, बहुत पॉपुलर प्रोग्राम रहा वो। तो उसमें जो है मतलब बाल विवाह वगैरह के बारे में बताया गया था, उसमें आनंदी जो है वो बड़ा ही जो है मतलब ऐसा एक ऐसा कैरेक्टर था जो हम सभी की, मतलब मैं बोल रही हूँ ना कि कितना पहले प्रोग्राम आता था बट आज भी मुझे उसके बारे में मालूम है। तो ये जनरली क्या होता था ना, ये हमको कनेक्ट कर लेता है। अब ऐसा मत बोलना मैडम सीरियल्स देखा करती थी, मैं मतलब मेरे घर में चलते थे ना, मेरे घर में भी तो बड़े लोग हैं ना तो वो लोग देखा करते थे। तो जनरली क्या होता था कि आप कैरेक्टर के साथ में कनेक्ट कर लेते थे। अब सीरियल चलते रहते थे, ना जाने उसके कितने एपिसोड्स आते थे, उसमें जो कैरेक्टर्स होते थे वो कभी जिंदा हैं कभी मर भी जाते हैं, कभी कोई और कैरेक्टर उनको रिप्लेस कर देता है, बट स्टोरी जो है चलती रहती। कब तक चलती है? जब तक उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ी रहती है। जब किसी सीरियल की पॉपुलैरिटी खत्म हो जाती है तो वो ऑफ एयर हो जाता है, मतलब फिर उस एपिसोड उसके जो सीरियल को जो है बंद कर दिया जाता है। बहुत सारे ऐसे सीरियल्स भी देखे होंगे आपने जो ऑफ एयर हो गए। तो ये जो सारी सोप ओपेरास वगैरह होते हैं ना, ये सभी इसके अपने रेगुलर व्यूअर्स होते हैं, फैमिलियर होते हैं कैरेक्टर्स के साथ में, पर्सनालिटी के साथ में, अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस के साथ में। तो इस तरह से television जो है वो चलता रहता है और इस तरह से ये जो आपकी पूरी television इंडस्ट्री है ये ऐसे ग्रो कर रही है। और एट प्रेजेंट उसकी क्या सारी इंपॉर्टेंस है, I don't think so कि अब वो मुझे और ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, क्योंकि हर एक चीज़ को हमने कवर अप कर लिया है, हर एक चीज़ को हमने डिटेल में समझ लिया है और वो भी ढेर सारे एग्जाम्पल्स के साथ में। So I hope so television और Globalisation ये दोनों का जो एक पूरी जर्नी थी वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी कि जब Globalisation होता है तो किस तरह से television का फिनोमिनल एक्सपेंशन इंडिया के अंदर होता है और पूरे वर्ल्ड के अंदर, और किस तरह से ये हमें एंटरटेनमेंट तो प्रोवाइड करता ही है, साथ ही साथ में हमारी सोसाइटी से भी कनेक्ट करके रखता है। I hope so सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी और कोई भी डाउट नहीं होगा। सो स्टिल कोई भी डाउट है, कोई भी आपका अपना सजेशन है, कोई भी एग्जाम्पल है, जो भी सारी चीजें मैं आपसे पूछती भी रहती हूँ, तो सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं वहां भी आपके सारे क्वेश्चंस को आंसर किया करूंगी।
I hope so सब कुछ क्लियर हो गया होगा। तो अब बस अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे जहां रेडियो एंड Globalisation के बारे में जानेंगे। बस जाते जाते एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं कि आपको Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस करना है। तो देखो सारे लेक्चर्स आपको मिल जाते हैं यूट्यूब पर, साथ ही साथ में आप Magnet Brains का जो ऐप है वो भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। भी इसके बाद में आपको चाहिए कि आपको जो है मतलब वेबसाइट को एक्सेस करना है जहां पर आपको सारे लेक्चर सारे वीडियोस बिल्कुल सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे, chapter wise, class wise, book wise. तो जस्ट गूगल पे जाओ, एंटर करो W W W dot magnet brains dot com. जैसे ये आप एंटर करोगे ये Magnet Brains एजुकेशन प्लेटफॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। स्क्रॉल करोगे देखोगे यहाँ पर सारी क्लासेस के सारे कोर्सेज के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं। आपको जो भी क्लास जो भी कोर्स स्टडी करना है बस उस पर क्लिक किया, ये आगे सारे सब्जेक्ट रिलेटेड वीडियोस, स्क्रॉल करोगे और भी वीडियोस देखने को मिलेंगे। सभी के नीचे वॉच नाउ का बटन है, आपको जो भी सब्जेक्ट जो भी बुक स्टडी करनी है बस वॉच नाउ पे क्लिक किया और ये यहाँ पर आ जाएंगे सारे चैप्टर वाइज वीडियोस। चैप्टर पे क्लिक करोगे उससे रिलेटेड सब टॉपिक्स आ जाएंगे, सभी के आगे वॉच नाउ लिखा हुआ है। आपको जो भी सब्जेक्ट जो भी टॉपिक जो भी पढ़ना है जस्ट वॉच नाउ पे क्लिक किया और ये वीडियो ओपन। अब यहां से आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है, नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करो। ये नहीं देखना है कोई और चैप्टर कोई और टॉपिक पढ़ना है, यहां से कैंसिल कर दो। सो, बहुत ही इजीली आप Magnet Brains की वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ आपको मिलती है हंड्रेड परसेंट फ्री ऑनलाइन एजुकेशन बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। आपको कोई कूपन नहीं खरीदना है, किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना है, सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी hundred percent free online education with quality content and best of the teacher. So I hope सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी Magnet Brains के बारे में बताओ ताकि वो भी फ्री एजुकेशन को एक्सेस कर सके। एंड आई होप सो सारी चीजें क्लियर है। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.